Previous year vocab series का ये सेकंड वीडियो है और जो पहला वीडियो आपने देखा होगा वो पहले से बना रखा था मेरे पास, फिर अचानक CHSL और CGL की डेट्स आ गई तो अब मेरे पास टाइम नहीं है ज़्यादा वीडियोस बनाने का। लेकिन पांच वीडियोस का ज़्यादातर काम हो गया था तो अभी मैं वो पांच वीडियोस अपलोड कर दे रहा हूँ। अगर आपको अभी वाला CHSL या CGL देना है तो आप चाहे तो ये वीडियोस छोड़ सकते हैं अगर आपकी vocab पहले से ठीक ठाक है तो, क्योंकि सिर्फ एक महीना बचा है तो आप अपना टाइम सोच समझ के इन्वेस्ट करिए। अगर आपको फिर भी vocab ही पढ़नी है तो सिर्फ हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स वाला वीडियो जो है वही देख लीजिए, क्योंकि उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं और आपके पास टाइम वैसे भी ज़्यादा नहीं बचा है, तो बाकी एरियाज़ पे ध्यान दीजिए। मेनली ये वीडियोज़ उनके लिए हैं जिन्हें अगले साल एग्जाम्स देने हैं। सीईटी भी आ जाता है अगर तो भी उनके लिए ये vocab काम आएगी। सो इधर उधर की बातें बहुत हो गई, अब स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है ग्लटन, और ग्लटन वो इंसान होता है जो ज़रूरत से ज़्यादा ठूसता है। हाँ, खाता नहीं है, ठूसता ही है। एग्जाम्पल हो गया मैट स्टोनी, आप देख सकते हैं अपने सामने कि कितना ज़्यादा ठूसता है। सेवन डेडली सिंस में आपने ग्लटनी भी सुना होगा शायद, और gluttony means the desire to over eat. Next word is intestate, और इंटेस्टेट ऐसा इंसान होता है जिसकी वसीयत या विल बनाने से पहले ही डेथ हो जाती है। सो जो इंसान अपनी जायदाद या प्रॉपर्टी को पास करने का डिक्लेरेशन बनाने से पहले ही मर जाए उसे इंटेस्टेट कहते हैं। ये एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ होता है, बट एग्जाम्स में मेनली नाउन की तरह ही पूछा जाता है, सो आपको बस वही याद रखना है। अगला वर्ड है ग्रिगेरियस, जिसका मतलब होता है सोशिएबल या झुंड में रहने वाला, यानी लोगों के साथ आसानी से घुल मिल जाना। बेसिकली ग्रिगेरियस का मतलब एक्सट्रोवर्टेड होता है। सेम रूट वर्ड पे बेस्ड एग्रीजियस भी एक वर्ड होता है जिसको बुरे सेंस में यूज़ किया जाता है, और ब्रॉडली एग्रीजियस का मतलब होता है कंस्पिक्यूअसली झुंड से अलग प्रतीत होना। कंस्पिक्यूअस भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड है जिसका मतलब होता है ईजिली नोटिसेबल। अपने हंड्रेड वर्ड्स वाले वीडियो में मैंने कंस्पिक्यूअस भी बताया था। हाँ, तो बड़ा रायता फैला दिया मैंने, आप बस इतना ध्यान रखिए कि ग्रिगेरियस मतलब एक्सट्रोवर्टेड होता है। गलिबल काफ़ी कॉमन वर्ड है। गलिबल मतलब भोला या फिर मोर प्रिसाइजली भोंदू होता है, और मतलब ऐसा इंसान जिसे बड़ी आसानी से बेवकूफ़ बनाया जा सके या ट्रिक किया जा सके। CGL 2016 में क्रेजुलस पूछा गया था, उसका मतलब भी गलिबल या फिर नाइव होता है। पिछले कई वीडियोज़ में मैं बहुत जल्दी जल्दी बोला करता था, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अब से धीरे धीरे आराम से बोलूँगा। आप लोग स्पीड अपने अकॉर्डिंगली तेज़ कर लीजिएगा। The next word is insatiable, यानी जिसे सेटिस्फाई या फुलफिल ना किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल मैट स्टोनी को हमने ग्लटन कहा था, यानी वो बहुत ज़्यादा खाता है और उसकी भूख भी बहुत ज़्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि मैट स्टोनी की भूख या hunger for food is insatiable, यानी कितना भी खाना दे दो उसे, उसकी भूख सेटिस्फाई नहीं होती। तो सेटिस्फाई इस सेंस में यूज़ किया जा रहा है यहाँ पे। अगला वर्ड है एक्सटेम्परी, जिसका मतलब होता है इम्प्रॉम्प्टू। इम्प्रॉम्प्टू और एक्सटेम्परी मतलब बिना किसी प्रिपरेशन या रिहर्सल के कोई काम करना। जैसे मैंने आपको बेस्ट एक्टर के लिए ऑस्कर दे दिया और स्टेज पे बुला लिया, लेकिन आपको तो पता नहीं था कि आपको आज ऑस्कर मिलेगा, तो अब आप जो स्पीच देंगे स्टेज पे वो एकदम रॉ और अनप्रिपेयर्ड होगी। That is That is extempore speech होगी। नेक्स्ट वर्ड इज़ फिलैटलिस्ट। कोई ऐसा इंसान जो स्टैम्प्स कलेक्ट करता हो या स्टैम्प्स की स्टडी करता हो, उसे फिलैटलिस्ट कहते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मैं तीन चार सिमिलर मीनिंग वाले इंपॉर्टेंट वर्ड्स बताऊंगा आपको। सैक्रिलेज मतलब होता है किसी सेक्रेड या पवित्र चीज़ का अपमान करना। आप ऐसे याद रख सकते हैं कि सेक्रेड चीज़ की लाज कम करना सैक्रिलेज होता है। एक और इम्पॉर्टेंट वर्ड है डिसेक्रेशन, उसका भी ऑलमोस्ट यही मतलब होता है। एक और वर्ड है ब्लास्फेमी, जिसका मतलब होता है भगवान का अपमान करना। सो यू कैन सी कि सैक्रिलेज, ब्लास्फेमी और डिसेक्रेशन काफ़ी सिमिलर से वर्ड्स हैं, जिनका मतलब है भगवान या किसी सेक्रेड चीज़ का अपमान करना। और डिसेक्रेशन का मोटा मोटा एंटोनिम होता है कंसेक्रेशन। कंसेक्रेशन मतलब होता है किसी चीज़ को पवित्र कर देना। तो ये चार वर्ड्स याद रखना आप, इंपॉर्टेंट हैं ये वर्ड्स। और बच्चे पीछे फिर से बहुत चिल्ला रहे हैं, पता नहीं इनका क्या किया जाए। अगला वर्ड है विजिलेंट, जिसका मतलब होता है सावधान रहें, सतर्क रहें, क्राइम पेट्रोल। अगर किसी को याद हो तो जीटीए में पुलिस कार या पैंजर वगैरह में मिशन विजिलेंटे होता था, उसमें भी आप अलर्ट रहते हुए क्रिमिनल्स को मारते या पकड़ते थे। सो विजिलेंट मतलब डेंजरस चीज़ों को लेकर सतर्क और चौकन्ना रहना होता है। ट्रैंक्विल मतलब होता है एकदम शांत और बिना किसी टेंशन के रहना। इसीलिए जब जानवरों या इंसानों को शांत करना हो या आराम दिलाना हो तो ट्रैंक्विलाइजर्स का यूज़ होता है। Tranquil is the adjective and tranquillity is the noun. Lucid मतलब होता है बड़ी ही स्पष्टता या सरलता से किसी चीज़ को बताया जाना या फिर कोई ऐसी चीज़ जिसे समझना बहुत आसान हो। लूसिड ड्रीम्स के बारे में शायद सुना होगा आपने, जिसमें इंसान को पता रहता है कि अरे ये तो सपना है, और फिर कभी-कभी अपनी मर्ज़ी से सपने को थोड़ा मनूवर भी कर लेते हैं लोग। एक बार मुझे भी कोई ऐसा ही सपना आया था जिसमें मेरा ट्वेल्थ का मैथ्स का एग्ज़ाम था और मैं लेट उठा था, इसलिए मुझे जल्दी से सेंटर पे पहुंचना था। बट एट सम पॉइंट तो सपना इतना रिडिकुलस हो गया था कि सपने में ही मैंने सोचा कि अरे इतना लापरवाह तो मैं हो नहीं सकता, ये पक्का सपना ही है। और फिर थोड़ी देर में वो सपना टूट गया था। छोड़ो जो भी हो। अगला वर्ड है परनीशियस। परनीशियस मतलब घातक या नुकसानदेह होता है, यानी जिस चीज़ का बहुत बुरा इफेक्ट पड़े उसके लिए परनीशियस एडजेक्टिव का यूज़ हो सकता है। सॉर्डिड मतलब गंदा या घिनौना होता है। याद रखने के लिए इसे आप सुअरडिड बोल के सुअर से रिलेट कर सकते हैं, बट मेरे ख्याल से उसे रहने ही दीजिए। और रहने दीजिए से मेरा मतलब है कि नहीं, ऐसे ही याद करना। और इसे इस सेंस में भी यूज़ किया जाता है कि अगर कोई चीज़ मॉरली गलत है तो उसे हम कहते हैं ना कि गंदी या घिनौनी सोच है, तो लिटरली के अलावा इस तरह से भी यूज़ किया जा सकता है, गंदी या घिनौनी सोच टाइप ऐसा कुछ। सो दैट सॉर्डेड और सुअर्डेड फॉर यू। क्विएसेंट मतलब होता है इनएक्टिव होना या रेस्ट पे होना। जैसे मेरे चैनल पे कई महीनों तक वीडियोज़ नहीं आती हैं, यानी मेरा चैनल अभी क्विएसेंट है, यानी मामला ठंडा है अभी। हंड्रेड वर्ड्स वाले वीडियो में मैंने अक्विएसेंट का मतलब बताया था आपको। अक्विएसेंट मतलब डोसाइल या सबमिसिव होता है। एक बार किसी प्रीवियस ईयर मॉक में क्विएसेंट पूछा गया था, लेकिन मुझे सिर्फ अक्विएसेंट का मतलब आता था तब, तो मैंने क्विएसेंट को अक्विएसेंट का एंटोनिम समझ के कोई ऑप्शन टिक कर दिया था और वो गलत हो गया था। इसलिए याद रखना, क्विएसेंट मतलब क्वाइट स्टेट में होना और अक्विएसेंट मतलब डोसाइल या सबमिसिव होना।
स्टर्न मतलब स्ट्रिक्ट और सीरियस होता है। काफ़ी इजी वर्ड है, आपको पता होगा। स्टर्न मतलब स्ट्रिक्ट। आगे बढ़ते हैं। इंसिपिड मतलब होता है बड़ा सिंपल या सादा सा होना, यानी एक्साइटिंग ना होना बिल्कुल भी, दैट इज़ ब्लैंड और डल। लमेंट काफ़ी इजी वर्ड है, इसका मतलब दुख जताना और किसी चीज़ के लिए उदास होना होता है। यूजुअली किसी की डेथ को लमेंट किया जाता है। So lament means to express sorrow. अगला वर्ड है एग्जैजरेट, जिसका मतलब होता है किसी बात को ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बोलना। जैसे फिगर ऑफ स्पीच में हाइपरबोल होता है और हिंदी के अलंकार में अतिशयोक्ति अलंकार होता है, कुछ हद तक वैसा ही है ये भी। ऑल इन ऑल एग्जैजरेट मतलब ओवर स्टेट करना। एनिग्मेटिक मतलब मिस्टीरियस और कंफ्यूजिंग होता है। जैसे सुशांत सिंह राजपूत का मर्डर हुआ था, सुसाइड थी कि क्या था, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। सो ये काफ़ी एनिग्मेटिक केस कहलाएगा। The last word is despair. काफ़ी ईजी है, इसका मतलब होता है होपलेस और एकदम उदास हो जाना। जैसे 624 मार्क्स कट ऑफ देख के बच्चे होपलेस से हो गए थे। वैसे तो वो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स थे तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है, लेकिन हाँ डिफ़िकल्टी लेवल ऑफ शिफ्ट जो था उसके बीच इतना डिफरेंस था तो वो तो दिक्कत थी। और चलो रिवीजन कर लिया जाए इन सब वर्ड्स का जल्दी से। ग्लटन मतलब ज़रूरत से ज़्यादा ठूसने वाला। इंटेस्टेट वो इंसान होता है जिसकी वसीयत बनने से पहले ही डेथ हो जाए। ग्रेगेरियस मतलब मिलनसार और एक्सट्रोवर्टेड। गलिबल मतलब भोंदू जिसे बेवकूफ़ बनाना आसान हो। इनसेशिएबल मतलब जिसे सेटिस्फाई ना किया जा सके। एक्सटेम्परी मतलब बिना किसी प्रिपरेशन के कुछ करना या बोलना। फिलेटलिस्ट उन्हें कहते हैं जो स्टैम्प्स इकट्ठा करते हैं। सैक्रिलिज, डिसेक्रेशन, ब्लास्फेमी मतलब किसी पवित्र चीज़ का अपमान करना। विजिलेंट मतलब सावधान रहना, सतर्क रहना। ट्रैंक्विल मतलब एकदम शांत और पीसफुल। लूसिड मतलब क्लियरली एक्सप्रेस्ड और ईजी टू अंडरस्टैंड। परनीशियस मतलब डेंजरस और हार्मफुल। सॉर्डिड मतलब छीची गंदा। क्विएसेंट मतलब इनएक्टिव और डॉर्मेंट। स्टर्न मतलब स्ट्रिक्ट। इंसिपिड मतलब अनएक्साइटिंग और ब्लैंड। लमेंट मतलब शोक व्यक्त करना। एग्जैजरेट मतलब चीज़ों को ओवरस्टेट करना या बढ़ा चढ़ा के बोलना। एनिग्मेटिक मतलब मिस्टीरियस। डिस्पेयर मतलब hopelessness. And that's all folks, watch the next video from the end screen और डिस्क्रिप्शन। इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप इस वीडियो को लाइक, शेयर वगैरह सब कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू, अगले वीडियो में मिलते हैं।